नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे HPSSC द्वारा जो मॉर्निंग सेशन में एग्ज़ाम कंडक्ट किया गया था veterinary pharmacist post post code 958 का जो एग्ज़ाम हुआ था, उसमें जो जीके के जो क्वेश्चंस पूछे गए थे, आज हम उन क्वेश्चंस को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, इससे पहले हमने HP GK के जो क्वेश्चंस पूछे गए थे उसको हमने डिस्कस किया था प्रीवियस वीडियो में, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप वहाँ पर जाकर HP GK के क्वेश्चंस के आंसर्स देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आज हम जो अदर जो जीके के क्वेश्चंस पूछे गए थे, कंप्लीट जीके, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि हड़प्पा में कितने अन्न भंडार पाए गए थे? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 85 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, हड़प्पा में 6 अन्न भंडार पाए गए थे। ऑप्शन सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि ऋग्वेद के कौन से भाग में ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में वर्णन है? तो मंडल 10 जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मंडल ऋग्वेद के मंडल 10 भाग में ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में वर्णन है। ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि बिंदुसार द्वारा कौन से धर्म को संरक्षण दिया गया था? Which of the following religions was patronized by Bindusara. तो बिंदुसार द्वारा कौन से धर्म को संरक्षण दिया गया था? तो आजीविक पंथ जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। किसके शासनकाल में दिल्ली सल्तनत एक समय में सबसे विस्तारित क्षेत्र रखता था? तो क्वेश्चन नंबर 88 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, अलाउद्दीन खिलजी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। शिवाजी पर निम्न में से किसका सबसे अधिक प्रभाव था? Which of the following had great influence over Shivaji. तो गुरु रामदास जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। शिवाजी पर गुरु रामदास जी का सबसे अधिक प्रभाव था। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 90 पे चलते हैं। सोम प्रकाश किसके द्वारा आरंभ किया गया था? तो सोम प्रकाश जो था वो आईसी विद्यासागर द्वारा आरंभ किया गया था। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि निम्न में से कौन से नेता चरमपंथियों में शामिल नहीं थे? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो डब्ल्यू सी बनर्जी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ये चरमपंथियों में शामिल नहीं थे। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ पर की थी? Subhash Chandra Bose founded the Azad Hind Fauj, तो ये सिंगा सिंगा सिंगापुर में की थी। ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 93 पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि जुरासिक काल किसके प्रभुत्व के लिए प्रसिद्ध है? तो डायनासोर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Jurassic period is famous for the dominance of dinosaurs. Option number A जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 94 पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि निम्न में से कौन सी शैल तापमान परिवर्तन में सबसे अधिक प्रभावित होती है? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which of the following rocks is most affected by temperature changes. तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में मुझे डाउट है, I think इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी, सी और डी जो हैं, ये तीनों चट्टानें जो हैं वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। लेकिन देखते हैं कि प्रोविजनल आंसर की में जो एक दो दिन में आ जाएगी उसमें इसका आंसर क्या होता है। अगर आपको इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर पता है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगला प्रश्न है, the line joining the places of equal pressure at sea level are called. समुद्र तल पर समान दाब के स्थानों को जोड़ने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो उसे समदाब रेखा कहते हैं, आइसोबार्स कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, जीव जो अपना भोजन स्वयं उत्पादित करते हैं क्या कहलाते हैं? The organism which produce their own food are called. तो क्वेश्चन नंबर 96 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ these इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, बिंदु कहाँ पाई जाने वाली चारवाहा जनजाति है? तो ये पाई जाती है आपकी अरब के रेगिस्तान में। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, कनाडा की राजधानी क्या है? The capital of Canada is, तो ओटावा जो है ये कनाडा की राजधानी है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, चीन की सबसे बदनाम नदी कौन है? तो ये यांगत्सी कियांग जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ये चीन की सबसे बदनाम नदी है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा पर्वत सबसे नया है? तो हिमालय जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। Which of the following is the youngest youngest mountain, तो हिमालय इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, निम्न में से किस नदी की उत्पत्ति दंडकारण्य के उत्तरी छोर से है और पूर्व की ओर बहती है? तो महानदी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, भारत में हीरे की खानें कहाँ पर स्थित है? The diamond mines in India are located in, तो ये मध्य प्रदेश में है। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी भारत की दूसरी सबसे प्रमुख फसल है? Which of the following is the second most important crop of India? तो गेहूं जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, एम आई जी इंजन कहाँ पर बनाए जाते हैं? तो M I G engine are manufactured at, तो ये कोरापुट में बनाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 105 पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि भारतीय अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र ने हाल के दशकों के दौरान असाधारण वृद्धि दर्शाई है? क्वेश्चन नंबर 105 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, तृतीय क्षेत्र यानी कि टेरिटरी सेक्टर जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, national income is based on the, तो नेशनल इनकम जो है राष्ट्रीय आय किस पर आधारित है? इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में मुझे डाउट है, इस क्वेश्चन का I think question option number B जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, लेकिन देखते हैं कि प्रोविजनल आंसर की में इसका आंसर क्या होता है। क्वेश्चन नंबर 107 पे चलते हैं, NABARD was established in the, तो नाबार्ड स्थापित किया गया था, ये हुआ था। और क्वेश्चन नंबर 107 का जो राइट आंसर है ये छठी पंचवर्षीय योजना में हुआ था। नाबार्ड की जो स्थापना हुई थी वो छठी पंचवर्षीय योजना में हुई थी। अगला है, निम्न में से भारत के किस केंद्र शासित प्रदेश में पुरुषों की तुलना में महिलाओं की संख्या जो है अधिक है? तो पुदुचेरी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इस यूटी में पुरुषों की तुलना में महिलाओं की संख्या जो है वो अधिक है।
अगला है, भारत की प्रथम विद्युत रेलगाड़ी डेक्कन क्वीन किन के मध्य चली थी? The first electric train Deccan Queen of India was run between. तो ये हमने प्रीवियस वीडियो में जो पिछले कल डिस्कस किया था उसमें ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था। तो इस, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है 109 का, ये कल्याण मुंबई से थान बम्बई से पुणे चली थी, कल्याण से पुणे के बीच। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला है, मानव विकास सूचकांक की गणना करते समय जन्म वर्षों के समय जीवन प्रत्याशी की अधिकतम मान लिया जाता है, तो ये लिया जाता है पचासी एवं पच्चीस। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शामिल किए गए स्वतंत्रता, समता और सद्भावना आदर्श किससे उत्प्रेरित हैं? तो ये फ्रेंच क्रांति से है। ऑप्शन नंबर बी जो है फ्रेंच क्रांति से ये उत्प्रेरित है। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला है, भारत वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में जब आंध्र राज्य को एक अलग राज्य दर्जा राज्य बनाया गया था तब उसकी राजधानी थी, which was the capital of Andhra state when it was made a separate state in the year 1953। तो क्वेश्चन नंबर 112 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका option number option number B है। 112 का ऑप्शन नंबर बी है कुरनूल जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। जब उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश एक राज्य बना था तब उसकी राजधानी कुरनूल थी। अगला है, भारत के राष्ट्रपति के रूप में चुनाव के लिए निर्धारित अधिकतम आयु क्या है? What is the maximum age prescribed for election as president of India. तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी है, इनमें से ऐसी कोई सीमा नहीं है, नो सच लिमिट। अगला प्रश्न है, अगले प्रश्न में बोला बोला गया कि कानूनी या तथ्य के किसी प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय की सलाहकारी राय प्राप्त करने का अधिकार किसका होता है? ये राष्ट्रपति का होता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला है, विद्युत बल्ब में फिलामेंट किसका बना होता है? तो विद्युत बल्ब में जो फिलामेंट होता है, in an electric bulb the filament is made of. तो क्वेश्चन नंबर 115 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, नन ऑफ this, ये टंगस्टन का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे भोर का तारा कहा जाता है? Which of the following is called morning star. तो वीनस जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, इसे मॉर्निंग स्टार कहा जाता है। अगला है, नाइलॉन को किस रूप में वर्गीकृत किया जाता है? नाइलॉन इज क्लासिफाइड एज. तो क्वेश्चन नंबर 117 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, पॉलीअमाइड। अगला है, the fuel used in jet aeroplanes is. तो जेट हवाई जहाज़ों में कौन सा ईंधन उपयोग किया जाता है? तो केरोसिन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पैरो का खिताब किसे दिया गया है? The title of sparrow is given to. तो ये मेजर जनरल राजेंद्र सिंह को दिया गया। ऑप्शन नंबर बी जो है 136 का ये राइट आंसर है। अगला है, नोबेल पुरस्कार प्रतिवर्ष कहाँ पर दिए जाते हैं? Nobel prize are distributed annually at. तो ये स्टॉकहोम में दिए जाते हैं। आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि किस कंट्री में है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला है, भारत रत्न प्राप्त करने वाला प्रथम गैर भारतीय कौन था? Who was the first non Indian to receive the Bharat Ratna. विदेशी कौन था पहला? खान अब्दुल गफ्फार खान जो है इस क्वेश्चन इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
अगला है चाइना मैन किससे संबंधित है? China man is related to ये क्रिकेट से है। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला है विंबलडन प्रतियोगिता कहाँ पर खेली जाती है? The Wimbledon championship is played in, तो ये यूके में खेली जाती है। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, टेनिस से ये संबंधित है। अगला प्रश्न है प्राइड एंड प्रेज्यूडिस प्रेज्यूडिस प्रसिद्ध उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया है? Famous novel Pride and Prejudice is written by. तो क्वेश्चन नंबर 141 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, जेन ऑस्टिन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला है भारतीय कैंसर अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? Indian cancer research institute is located है। तो क्वेश्चन नंबर 142 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, मुंबई में है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला है भारत का प्रथम उपग्रह प्रक्षेपण के क्षेत्र केंद्र कहाँ पर स्थित है? Indian first satellite launching station is located है। तो ये श्री हरिकोटा में है, आंध्र प्रदेश में पड़ता है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला है भारत में प्रथम रेल लाइन कब बिछाई गई थी? तो ये अठारह सौ तिरपन में, ऑप्शन नंबर तो भारत में प्रथम रे, रेल लाइन जो थी वो बिछाई गई थी अठारह सौ तिरपन में। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला जो प्रश्न है इसमें बोला गया है कि भारत की प्रथम टॉकी बोलती फिल्म कौन सी थी? The first talkie film of India was. तो आलम आरा जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ये भारत की बोल पहली बोलती हुई फिल्म थी। अगला है विश्व की प्रथम टेस्ट ट्यूब बेबी कहाँ पैदा हुई थी? The first test tube of baby of the world was born in, तो ये ब्रिटेन में थी और ब्रिटेन में पैदा हुई थी। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला है थिल्लाना किसका एक प्रारूप है? तो क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, भरतनाट्यम का ये एक प्रारूप है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला है ग्रीस की मुद्रा क्या है? तो the currency of Greece is, तो ड्राकमा जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। लेकिन अभी जो ग्रीस की जो करेंसी है वो आपकी यूरो है और पहले क्या थी, ड्राकमा थी। तो देखते हैं कि इसका आंसर की में आंसर क्या होता है। अगला है कि देश की संसद को नेशनल पंचायत के रूप में के नाम से जाना जाता है। The parliament of which country is known as national panchayat. तो नेपाल जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, नेपाल की संसद को नेशनल पंचायत के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है बांग्लादेश किस वर्ष अस्तित्व में आया? Bangladesh came into existence in, तो ये उन्नीस सौ इकहत्तर में आया था। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। बांग्लादेश को पहले पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। अगला है भारत एवं पाकिस्तान के मध्य शिमला समझौता किस वर्ष वर्ष हस्ताक्षरित हुआ था? Simla pact between India and Pakistan was signed in, तो ये उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है रथ यात्रा कहाँ का एक प्रसिद्ध उत्सव है? तो Rath Yatra is famous festival of, तो ये पुरी का है। ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला है कौन सी यूएनओ की आधिकारिक भाषा नहीं है? Which is not an official language of UNO, तो हिंदी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, ये यूएनओ की आधिकारिक भाषा नहीं है। अगला है विश्व का इस वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? The second largest continent of the world is. तो क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवन का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी ए है, अफ्रीका जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आज हमने HPSSC हमीरपुर द्वारा जो मॉर्निंग सेशन में वेटनरी फार्मासिस्ट पोस्ट कोड नौ नौ सौ अठावन का जो एग्ज़ाम कंडक्ट किया गया था, उसमें जो कंप्लीट जीके जो पूछे गए थे क्वेश्चन, सा, सारे जीके क्वेश्चन हमने इस वीडियो में डिस्कस किए हैं। इससे पहले हमने HP GK के क्वेश्चन डिस्कस किए थे, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, जो वेटनरी फार्मासिस्ट के ही एग्जाम में पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो थैंक यू फ्रेंड्स।